दोस्तों, कोलेस्ट्रॉल एक तरह का फैट होता है जिसकी शरीर को जरूरत भी होती है, लेकिन अगर यह बहुत ज़्यादा मात्रा में खाया जाए तो नुकसान भी करता है। ज़्यादा तले भुने फूड्स का सेवन, असंयमित लाइफस्टाइल, फैट वाले फूड का ज़्यादा मात्रा में सेवन और एक्सरसाइज ना करना कोलेस्ट्रॉल बढ़ने के कारण होते हैं। शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा ज़्यादा होने पर यह खून की नसों की दीवारों में जमा होने लगता है, जिससे खून का प्रवाह यानी ब्लड सर्कुलेशन में रुकावट पैदा होती है और दिल की बीमारी के खतरे बढ़ जाते हैं। तो ऐसे में आज हम आपको कुछ ऐसे फूड्स के बारे में बताने वाले हैं जिसे अगर आप डाइट में शामिल करते हो तो शरीर में कोलेस्ट्रॉल को कम रखा जा सकता है। जी हाँ, कंट्रोल में रखा जा सकता है। चलिए समय न लेते हुए डायरेक्ट जानते हैं कि कौन-कौन से वो खाने वाली चीज़ें हैं जिन्हें आप डाइट में शामिल करके आप अपने कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल कर सकते हो। तो सबसे पहली चीज़ है दोस्तों धनिया के बीज। तमाम रिसर्च से ये पता चला है कि धनिया के बीज बैड कोलेस्ट्रॉल और Triglyceride के लेवल को कम करने में हेल्प करते हैं। इसके लिए क्या करना आपको, दो चम्मच धनिया के बीजों को पाउडर बनाकर पानी में मिलाएं, है ना, और इसे उबालकर छान लें। अब इस पानी का दिन में दो बार सेवन करें। आप चाहें तो धनिया की चाय भी बनाकर पी सकते हैं। डेढ़ से दो कप पानी लीजिए, उसमें दो चम्मच धनिया के बीजों की पाउडर को मिला दीजिए। साथ में आप इसमें एक से दो इलायची कूट कर डाल दीजिए और मिठास के लिए आप चाहें तो यहाँ पर मिश्री का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप चाय के शौकीन हैं तो इसमें चाय पत्ती भी ऐड कर सकते हैं। इसे चाय की तरह बनाकर दिन में दो बार भी लिया जा सकता है। धनिया की तासीर की बात की जाए तो इसकी तासीर ठंडी होती है, तो इस गर्मी के मौसम में बेफिक्र होकर आप धनिया वाली चाय या फिर धनिया पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा भी धनिया के बीजों के बहुत से ढेरों फायदे हैं। अगर आप इसके फायदे जानना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वहां पर जाकर देख सकते हैं। इसके अलावा प्याज खाइए। प्याज गुड कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को बढ़ाने और दिल से रिलेटेड बीमारियों को रोकने का काम करता है। इसके लिए प्याज आपको कच्चा खाना होगा। जी हाँ, सलाद के रूप में आप प्याज का सेवन कीजिए और साथ साथ में दोस्तों आपको लहसुन का भी सेवन करना चाहिए। लहसुन और प्याज दो ऐसी चीजें हैं जो ब्लड सर्कुलेशन को बेटर करते हैं, ब्लड सर्कुलेशन को शरीर में बनाए रखते हैं, जिस वजह से नसों में ब्लॉकेज की समस्या नहीं होती है। तो दोनों को ही अगर आप कच्चा खाते हैं तो आपको इसके पूरे फायदे मिलेंगे। लहसुन का इस्तेमाल आप सुबह-सुबह खाली पेट कर सकते हैं। एक से दो कच्चे लहसुन की कलियां लीजिए। आप इसे शहद के साथ भी ले सकते हैं या फिर ऐसे ही चबाकर खा सकते हैं। कड़वी लगती हो तो बारीक काट लें और पानी के साथ गटक लें। इसके अलावा अगली चीज जो है दोस्तों, जो आपके बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करेगी, वो है संतरे का जूस। जी हाँ, ऑरेंज जूस। कोलेस्ट्रॉल कम करने में संतरे का जूस बेहद फायदेमंद है। इसमें काफी मात्रा में फोलेट और विटामिन सी पाया जाता है। एक रिसर्च में यह कहा गया है कि 750 मिलीलीटर शुद्ध संतरे का जूस पीने से कोलेस्ट्रॉल के मरीजों में गुड कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ता है और बैड कोलेस्ट्रॉल का लेवल संतुलित होता है। डॉक्टर्स भी संतरे का जूस पीने की सलाह देते हैं।
इसके अलावा आप नारियल का तेल खाने में इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको बता दूं कि नारियल के तेल में काफ़ी मात्रा में फैट होता है, लेकिन यह High Cholesterol में फायदेमंद होता है। इसमें लॉरिक एसिड पर्याप्त मात्रा में पाई जाती है जो गुड कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ाती है। रोज ऑर्गेनिक नारियल के तेल की एक से दो चम्मच की मात्रा अपने भोजन में शामिल करें। रिफाइंड या प्रोसेस्ड नारियल तेल का इस्तेमाल आपको नहीं करना है, ध्यान रखिएगा। आप घर पे कोई सा भी तेल इस्तेमाल में लाते हो तो शुद्ध तेल ही इस्तेमाल में लाइए। इसके अलावा अगली चीज़ जो है वो है ओटमील। रोज दोस्तों एक कटोरी की मात्रा में ओटमील का सेवन कोलेस्ट्रॉल के लेवल को कम करने के लिए काफ़ी कारगर तरीका है। इसमें घुलनशील फाइबर पाया जाता है जो कोलेस्ट्रॉल के अवशोषण को कम करता है और बैड कोलेस्ट्रॉल को घटाता है। आप नमकीन ओटमील बनाकर घर पर खा सकते हैं या फिर दूध के साथ ओटमील ले सकते हैं। ओटमील लेने के अपने और भी बहुत से फायदे हैं। तो दोस्तों ये पांच खाने वाली चीज़ें जिन्हें कोलेस्ट्रॉल है, ब्लॉकेज की समस्या है, दिल से संबंधित रोग है, तो आपको जरूर इन्हें डाइट में शामिल करना चाहिए। आशा करता हूं कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को शेयर कीजिए, अपने परिवार के साथ, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और यकीनन आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर करते हुए जाइए। आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, thank you.